हेलो दोस्तों, आज स्वाति आपके साथ लेके आई है स्वाति किचन में sheer khurma, यानी हाँ मीठी सिवैयाँ, जो जनरली हम अपने किसी भी फेस्टिवल पे, राखी पे, दिवाली पे बनाते हैं और ये नॉर्मली भी घर में बनती हैं, तो इसे sheer khurma के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। तो आज मैं बहुत ही ईजी सी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही आसान है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट पर बन के तैयार होगी और Eid में ये हर घर में बनाई जाती है। तो यहाँ पर मैं सिवई ले रही हूँ टू टाइप्स की। ये देखिए यहाँ पर मैंने बारीक सिवई लिया है, ईजीली आपको मार्केट में ईजीली से मिल जाएगी। साथ के साथ यहाँ पर एक थोड़ी सी मोटी सिवई हैं, आप दोनों में से कोई भी सिवैयाँ यूज़ कर सकते हैं। आज मैं यहाँ पे बारीक वाली सिवैयाँ यूज़ करूँगी ताकि जो sheer khurma है वो इसी का अच्छा लगता है, थोड़ा सा मेल्ट हो जाता है ये तो एकदम थिक हो जाता है। तो आज मैं बिल्कुल इसे रबड़ी टेक्सचर में बनाऊंगी, बहुत अच्छा लगेगा खाने में ये। यहाँ पे मैं सबसे पहले रखूँगी गैस पे कढ़ाई या पैन, जो भी आपको सुटेबल हो। तो यहाँ पे थोड़े से मैंने नट्स लिए हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, जो मुझे पसंद थे, बादाम, काजू, पिस्ता, अखरोट और थोड़े से तरबूज के बीज। तो आप अपनी पसंद से कोई भी यहाँ पे नट्स, वॉलनट्स ऐड कर सकते हैं, किशमिश भी ऐड कर सकते हैं, चारोली भी, चिरौंजी भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब मैंने नट्स को तीन से चार मिनट के लिए भून लिया था, काफ़ी अच्छे से वो भुन गया है तीन से चार मिनट में। और ये देखिए उसे सेम कढ़ाई में मैंने यहाँ पे सिवैयाँ ऐड कर दी हैं। सिवैयों को मैंने हाथों से थोड़ा सा क्रश कर लिया था, यानी तोड़ लिया था, और ये टूटने के बाद काफ़ी इजी हो जाता है इसे चलाना। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है इस पर। मुझे थोड़ा सा और गोल्डन ब्राउन चाहिए तो मैं इसे दो से तीन मिनट के लिए और भून लूँगी। ये देखिए दो से तीन मिनट में काफ़ी अच्छे से सुनहरा हो गया है और अब मैं इसे चलाती रहूँगी। इसमें क्या करते हैं, बहुत लोग इसे निकालने के बाद दूध को बॉईल करते हैं, बट मैं सेम इसी में ही दूध को बॉईल करूंगी। दूध के साथ साथ ही इसको बनाऊंगी, पकाऊंगी, ताकि ये काफ़ी अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए, दूध में काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाए ये और खाने में बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे फुल क्रीम मिल्क ऐड किया है, आधा लीटर। अगर आप फुल क्रीम मिल्क ऐड नहीं करें तो आप इसकी क्वान्टिटी थोड़ा बढ़ा या घटा भी सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। अगर आप इसमें पानी ऐड कर देंगे तो ये शीर खुरमे का जो टेस्ट है वो बिल्कुल डिफरेंट हो जाएगा, अच्छा नहीं आएगा। तो दोस्तों इसमें पानी बिल्कुल ऐड मत करिएगा। मैंने फुल क्रीम मिल्क ऐड करा है, इसे मैंने तीन से चार मिनट अच्छे से बॉईल कर लिया है। दूध में सिवैयाँ काफ़ी अच्छे से खुल गई हैं, आप देख सकते हैं, और ये सॉफ्ट हो गई है। बस इसी टेक्सचर में मैं यहाँ पे अब डाल रही हूँ शुगर। तो शुगर है मैंने यहाँ पे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग फाइव टेबल स्पून ली है। अगर आपको शुगर पसंद नहीं है, इसका थोड़ा सा टेक्सचर आपको और थिक चाहिए या कलर चेंज चाहिए तो आप इसमें कंडेंस मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं। सेम ही बात है, कंडेंस मिल्क अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें शुगर ऐड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों सेम ही वर्क करेंगे। और अब मैंने यहाँ पे लिया है सेफ्रॉन मिल्क। तो मैंने केसर की कुछ पत्तियाँ दूध में भिगो के रख दी थी आधे घंटे के लिए, तो काफ़ी अच्छे से डिज़ोल्व हो गई है केसर इसमें, ये देखिए। और इसका कलर जो है वो बहुत ही प्यारा सा आया है, इसमें केसर का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है दोस्तों। तो ये देखिए अब मैं इसे तीन से चार मिनट और अच्छे से बॉईल कर लूँगी, थोड़ा सा इसे बॉईल और करना है मुझे। अब मैं यहाँ पे सीक्रेट एक इंग्रेडिएंट डाल रही हूँ जिससे बहुत ही अच्छा फ्रेगनेंस तो आएगी, साथ में इसमें बहुत ही अच्छी फ्लेवर भी आएगा। तो यहाँ पे मैंने एक से दो ड्रॉप सिर्फ केवड़ा एसेंस की ऐड करी है, टोटल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो इलायची भी इसमें क्रश करके डाल दी है, ये टोटल ऑप्शनल है, आप या तो केवड़ा एसेंस या इलायची दोनों में से कोई एक भी चीज़ डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने अब जो चॉप नट्स लिए थे उसको मैंने रोस्ट किया था, उसको मैंने चॉप करके अच्छे से डाल दिया है। ये देखिए काफ़ी अच्छे से sheer khurma बन चुका है, तैयार है बिल्कुल ये। बस इसी स्टेज पे मैं इस यहाँ पे इसे एक से दो मिनट और अच्छे से बॉईल करूँगी इसे ढक के, ताकि काफ़ी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएँ और जो फ्रेगनेंस है इसमें केवड़ा की और केसर की वो इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए दो से तीन मिनट में काफ़ी अच्छे से बन गया है। अब मैं चलते हैं इसके सर्विंग प्रोसेस के लिए दोस्तों। तो आपको मेरी sheer khurma की रेसिपी अच्छी लगी है दोस्तों तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिएगा। Eid की बहुत सारी बधाइयाँ आपको। Thank you.